हालो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चानल कैसे हैं आप सब आज मैं आपको एक स्वेटर का पाटन बनाना सिखाऊंगी राउंड कले का स्वेटर है बहुत इजी पाटन है तो चलिए वीडियो शू करते हैं लेकिन वीडियो शू करन से पहले फ्रेंट्स अगा आप मेरे च प्रेंट्स वाला यान тебя कोऄ और तो अगर आप को थाए उख दोक छू पाद बनाना है चाहते हैं तो आप सब्सक्राइस ले लibt आजुए और अगर इसी से थाया जाकते हैं सबस्कों आप बनाना है है और उसे परड़े कान प्रीजे में दिक्कत अहले के गले का नाप लेंगे और जो stitches होंगे जो chance होंगी वो six के multiple होंगी तो उस आप बना लीजिए और six के multiple chance बना लीजिए थोड़ा सा कम जादा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है तो आप इस तरीकी से कोई भी size बना सकते हैं इसमें आपको कोई अलग से आपको क्रोशिय कौन सा ले बनाते जाएं ठीक है तो दिखें यहां पर हम क्या करेंगे यह जो हमने चैन्स बनाई है इसके फर्स्ट वाली चैन में 72 चैन्स बनाई है मैंने जो six के multiple chain है ठीक है और यहां पर हम इसलिए पिस्टिस से अटेच कर देंगे और दिखें आप वीडियो पूरा देख्या कीज पूरा दूरा वीडियो देख लेते हैं फिर आपको प्रॉब्लम आती है कि यान कोई से ली थी किस साल के लिए बनाया है या कौन सा क्रोश्या लिया है तो मैं सारे डिटेल में बताती हूं कर आप वीडियो शुरू से लिए के अंट तक देखेंगे तो आप कुछ भी सब्सक्ति हम रभारी चैन-3 रहेगी इसके हम रवारी डबल क्रोशीर काउंट करएंगे ठीक हैब सेकेंड वाला उटफिवार बना है जो nuanced मैं बनाने है हर एक स्टिच में रभी गिग रहेगी धर करोश्य साहिक वहुना है तो यह दीखिए मैंने यह लास्ट तक बना लिया हर एक स्टिच में एक एक स्टिच अब दिखिए जो हमने चैन 3 बनाई थी स्टार्टिंग में तो यह थार्ड वाली जो चैन है इसमें हम इसको स्लिप स्टिच से अटाइच कर देंगे कि इस तरीके से ठीक है त्योंग फेन थ्री बनाएंगे किए वापसiran जाएंगा एक लेका रेश्य कि यहाँ पर इसप्छ से डबल कृश्य बनाएंगे आद पस्ट रोज कि यह को बैए एक रोज तेली किसी बनाएंगे क की अब जो करेंगे यह वाला स्टिच चोड़ेंगे पहले हमसे आगे वाले स्टिच में स्टिच बनाएंगे अप फिर दीखें हम और फिर जो मनें पहर छोड़ा था उसमें बनाएंगे तो यह सेकिन्ड रोह है हमे इस तरीके से बनानी है स्थिच कि यह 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 स्थिच चोडेंगे ऑल इसनों यह सधिक्सिच में ऑल थार दोबल कुछिय एडि 이제 जो नहीं च्छोड़ा था उसमें बंडबल गुरुशय बनाएंगे फिर वापस से देखिए एक इस टे चोड़ेंगे और पहले वाले में उसके आगे वाले में बंडबल गुरुशय बनाएंगे और बाद में हम इस तरीके से एक पैटर्म बनेगा तो इस रोगा हम लास्थ किसी तरीके बना लेंगे तो मैं बना के इस तरह आती हूं तो यह देखे यह सेकंड वाली रो भी मैंने लास तक बना लें अब यह देखे जो मने स्टार्टिंग में ठी चैन्स बनाई थी यहां पर हम इसको थढ़ वाली chain में slip stitch सा attach करता है ठीक है अब डीके हम क्या करेंगे यह हमने row में कोई n*** किया इसमें कोई n*** किया अब डीके एक row में हम increase करेंगे और एक row में हम यह pattern बनाएंगे तडीके कैसे increase करेंगे? चैंटी बनाएंगे 1,2,3 यह चैंटी हमारा first double crochet है इसको one count करेंगे आगे दिखिये second stitch में one double crochet बनायेंगे और जो third वाला है इसमें हम two double crochet बनाएंगे यह जो और यह two फिर दीखिये one one double crochet बनाएंगे two stitch मैं one दीखिये फिर सिने one one double crochet बना से 2 बंड हम न해요 कांग करने शीसी तरीके सर्थolic if बढ़ाईंगे और क्क सिट ले इस तरीके से बढ़ाने डिए बनाने के बात हम कर बबसे ही सैकेंड वाली रोपीट करें के सेप्सी तरीके से बनेगी जासे हम ने बनाई थी से किल वाली है फूर्फ रो हम इस तरीके से बनाना है तो यह दिके हमने इसमें थर वाली स्टिच में स्टिच बढ़ाया था फिर हमने यही वाली रो रिपीट किरी फिर हर फूर्फ वाले स्टिच में स्टिच बढ़ाया फिर यही वाली रोर रिपीट की फिर हर six वाले स्टिच में इस्टिच बढ़ाया और यही वाली रोर रिपीट करी है तो दीखे हैं अगर आपको नंबर सही चल रहे हैं आपने शुरू में 6 के multiple लिये हैं और आपने कहीं भी गलती नहीं करी है तो आपकी ये stitch even number में ही आएंगे इससे आपका ये pattern पूरा हो जाएगा अगर odd आ रहे हैं तो आपने कहीं गलती करी हुई है तो दिखें मैंने यहाँ पर total कितनी रो बनाई है और यह 6 रो हमने बिना इंक्रीस के बनाएगे अब दिखें यह हमारा योग पूरा हो गया अब हम armhole और body part में डिवाइड करेंगे तो पहले हम stitches count कर लेंगे मैं कर लेती हूँ और उनको किस्ते किसे डिवाइड किया है ये भी आपको बताऊ लिए तो यह दिखी जब मैंने इसके stitch count की तो टोटल से जो stitches हो रहे हैं वह हो रहे हैं 168 तो दिखें 54 और 54 हम रखेंगे फ्रांट में और बैक में और 32 stitches हम रखेंगे आर भूल में ठीक है तो देखें यहाँ से अधे 26 हम इस तरफ से बनाएगे और 26 जब आएँगे वापस इस तफ से बनाएगे और ठीक है तो मैं इस तरफ से बनाना श्रू परेंगे उन बनाना हमें उसी ही तरीकी से है जैसे हम हम चंत्रीक दो चले तरदी यहां पर हर एक किसमे कि सुरम की एभाण यहां पर आ जाएंगे की मैं यहां illustrations कि यहां से मैंने बनाए हैं और 26 इस्टिच बना लिए हैं यह 26 वाला है अब देखिए हमें आद मोल के लिए 16 इस्टिच पस्वारी 32 इस्टिच छोड़ने हैं तो यह देखिए हमें डबल में काउंट करेंगे 16 होंगे यह देखिए यह देखिए हैं तो हम सीधा 33 वाले स्टिच में इस्टिच बनाएंगे सीधा अगर आपको लगते कि आर्मोल चोटा है यहां पर एक दो चैंस बना सकते हैं तो हम सीधा 33 वाले स्टिच में स्टिच बनाएंगे वैसे आर्मोल कापी है यह जदे स्टिच कटाएंगे नहीं इसमें तो आर्मोल हो जाएगा तो देखिए यहां से हम हर एक स्टिच में अब बन डबल क्रोशिय बनाते हुए जो पीछे के स्टिच के हैं 54 स्टिच ठीक है इनको बना लेते हैं यह हमारा फर्स्ट वाला आर्म किया है वहां तक बना लेंगे तो यह दिक हमने यह यह परस्ट यहां निशान लगा था यह पहला आर्म यह जोड़ा था और यह दिक हमने फ्रंट के यह 54 स्टिच बना लिए हैं अब यह दिक हम सैकंड आर्मोल के लिए भी 60 स्टिच चोड़ेंगे इस और 32 डबल में 16 सिक्स्टीन के डबल 32 हो गया अब यहां से जो 33 वाला स्टिच है उसमें सीधा वन डबल कुरूशे बनाएंगे यहां से हम हर एक स्टिच में एक स्टिच बनाते हुए और जहां से स्टार्ट किया था वहां पर आ जाएंगे ठीक है यहां पर बना लिती हूं इसको तो यह दिखे मैंने यहां पर इसको स्टिपिस्टे से जोड़ दिया है यह हमारी आर्म होल के बाद फस्ट रो है तो यह जो इसकी चैस्ट है वो 25 के करीब हो रही है तो हम फोर यह को 24 हम फिक्स चैस्ट लेते हैं तो यह टूंटी फाइफ दाएफंड हाफ इन्चे करीब ہو रही होगी तो यह फोर और फाइफ यहां पर आराम से आजाएगा प्रटिपल ही है यह जो हमारा पैटन है वह पूरा बनेगा बस हमें हर एक स्टिच पे एक स्टिच बनाते हुए ठीक हम इक बार यहां पर बता देती हूं फिर हम यही रोग को रिपीट करेंगे वन डबल क्रोशे की और फिर यह वाली रोग कि दिखेंगे हम आर्मोल पर यहा की लंबाई पूरी कर लेंगे फिर हम बॉर्डर बनाएंगे तो मैं पहले इसकी लंबाई पूरी कर लेती हूं यह वाली रोग और वन डबल क्रोशे की रोग यह रिपीट करते जाएंगे एक के बाद एक तो यह दिखे यह हमने बना लिया है पूरा और मैंने अभी इसकी तो टाल अभी हम बॉर बनाएंगे तो टोटल लंबाई हम इसकी रखेंगे अ मनोसे नीचे रखेंगे रही हमकिस्की टोटल लंबाई मैं इन्चे तो डिल्ट के करेंने नब्ट बनाना वाक्य हो टेके तो 1-5 बार्डर बनाएंगे अईसे ही अम आर्म हों में बंडर बनात तो दोलकिये हैं तो देखें इवरी जो भी चैन टी और वरण इस तरीके से ही आएगी तो अगर आपके आ रही है तो आपको परिशान होने की ज्वलत नहीं है फोड़ी से राउंड हो जाएगी इस तरीके से बनाते बनाता है ठीक है आप दिखें क्या करेंगे चैन तो चयन त्री बनाएंगे 1, 2 और त्री एक स्थिच को हमांगे की तब से बनाएंगे आप दो दो इसट रहुत का भी बना सकते हैं उसा दो इसट इस यह दू इसट रह रहे हों और दो स्टिश को हम पीछे बना लेंगे और चाहें तो एक स्टिश आगे एक स्टिश पीछे करके भी बना सकते हैं तो इस तरह के से हम बना के राउंड में इस तरफ आ जाएंगे तो यह दिखिए लास तक हम बना के आ गए मैंने एक स्टिच आगे और एक स्टिच पीछे वाली रोही बनाई है अब देखिए यहां पर हम थर्ड वारी चैन में यहां पर स्लिप स्टिच से अटेच कर देंगे इस चैन्द एक चैन्दि बनाएंगे 1,2,3 बमाया जो श्टिच हम आगे तरफ हमें दिख रहे हैं इसको हम आगे की तरफ बना लेंगे और जो श्टिच पीचे की तरफ दिख रह एं से भी थिर बना है इस थिर भाण mesma और चैने टीकर यह स्रीनरा सब बना इहां केक्या तो यहां पर वहारा एक स्टिच इसमेही जाएगा तो यह जो एक स्टिच यह और किस्ट यह का दोकर सैट हो जाएगा निकिंए। कि दृट करकें बि万फयों ऑन्टी हरीम्मन बेघंड सीवा बनाती मेंफ़ômा क्रोशा दोगें हम स्लीव के बीच में आजोंगे 7 से और यहें सिस्टेश क्याा है कि दुश्य स्माइब ये इस तरीके से रखेंगे यह इन का करने इन दोनों को एक करतेंगे वण यह हमने औहें टूप कर देंगे प्लेंगे हरे इक डिए बनाते हुए यहां से हमने स्टार्ट के टार इस तरफ आजाएंगे दूसे तरफ इसमें एक वणड़ कुरुशय ए तो एक वणड़बल कुरुशे एहां बनाएंगे हैं वणड़बल कुरुशे हम यहां बनाएंगे ज detective सारे दो की साइट पूरे हो गया हमारा स्टिच कम नहीं है इवन नंबर में ही स्टिच है तो इस चीच का आपको ध्यान रखना है कि इवन नंबर में स्टिच होने चाहिए अब यह जो चैन थ्री हमने स्टार्टिक में बनाई थी यहां पर हम स्लिप स्टिच से अटाइच करते हैं कि अब दिखें चैन थ्री बनाएंगे वन टू त्री और हम यह वाली रोड रिपीट करेंगे तो हमने यह चैन थ्री बनाई और यह जो बैक वाला स्टिच है इसमें बन डबल कुशिय बनाएंगे इस तरी के से जाले आँ अब फिर वापस से आगे वरिस्टिच में स्टिच बनाएंगे थि पीछे वाले स्टिच में स्टिच बनाएंगे इस तरी के से करते हुए हम इधर आ जाते हैं जहाँ पर आमने फंदे घटाएं थिकैं यहां पर यहां तक बना लिए दूस्रेश को हमने एक गया थो के इस स्चोंप छोड़ देंगे इसको नहीं बनाएंगे अब कि इस वाले टोट शोड़ा और ऑले ृप्प कि यहां पर छोड़ दिया है आगे के हम बनाती से लुए वाला स्टेक्ट थराख तक independence कर देँ अब हम कोई स्टिच नहीं गड़ाएंगे चैंत्री बनाएंगे और यहां से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाते जाएंगे और एक रो हम यह बनाएंगे एक रो हम यह बनाएंगे और आम की जितनी लंबाई है हमें पूरी कर लेनी है तो मैं बताती हूं आपको कितनी ब चीज खरी आखम एक स्लीव होगा स्लाइनेंफ्ल नाइन सब्सक्राइब सबस्क्राइब और नीचे स्लीव अंडर आम के बाल बाड बाड़ी-पार्ट में तरह कि जैसे हम नीचे की तरफ बनाया है वैसे हम यह आर्मे भी बनाएंगे तो बना के देखे गे राउंड वर इस तरफ आजाएंगे फिर चैंगी बनाएंगे ऑर फिर जो स्टेच आगे की तरफ है उसका आगे की तरफ बनाएंगे जो पीछे की तरफ है दोनों स्रीवस बना है नहीं इसके बाद गला बनांगे यहां से धागा लगाएंगे यहां से धागे को हमेशा अच्छे से गांड बांग के लगाईएगा और जो एक्स्टा धागे होंगे उनको हम सुई में लगा डाल के और स्टिचन में अंदर की तरफ डाल देंगे और एक्स्रा जो दिखेंगे उनको काट देंगे तो इससे हमारे स्ट्राइटर में फिनिशिंग आ जाएगी चैन्ट्री बिनाएंगे वन टू त्री और देखेंगे जो एक्स्रा धागे हम इस तरीके से साथ में लेके चलेंगे तो अभी यहां पर यह फिनिश होते जाएंगे साथ के साथ यहां पर जब हम स्ट्रीच बनाएंगे तो यह थागा हम साथ में ले लेंगे इस तरीके से पहली जो रो बनाएंगे हम तो राउंड राund हर एक स्टिच में एक est बनाते हुए रहें स्टिच में की स्टिच बनाएंगे और सिच्छ से इस तुप आ जाएंगे यह रो मैं वना ली ती हूं ठीक है कि अच्छ कर देंगे अब हम सेकन्ड रो बनाएंगे सेक्ट डो में देखें क्या करना है चार। चेंडल बनायेंगे और देखी एक अपने टू बना रहा है यह इक जैसे के भॉर्डर बना था वैसे हमें एक स्टिच आगे की तरफ बनाना है और एक स्टिच पीछे की तरफ बनाना है फिर एक स्टिच आगे की तरफ बनाएंगे और एक स्टिच पीछे की तरफ बनाएंगे इस तरीके से बना के हम इस तरफ आ जाएंगे फिर देखे दो रो और बनाएंगे तो मैं वो कैसे बनानी है तो आप वीडियो लास्त देखिएगा यहीं तो आपको कनफीजन हो जाएगा तो यह अभी क्योंकि इससे गला फैल जागा रहा हम राउन राउन बनाएंगे तो गला फैल जाएगा हम थोड़ से स्टिच घटाएंगे इसमें तो यह रो में पहले बना कि इस तरह पाजाती है कि त्रीदी एक सेकेंड भी मैंने बना ली है अब यहां थाड़ वारी चैन में हमसको स्टिपस्टिस आटेच कर देंगे कर्से चैन टू बनाएंगे में थ्रीनी दो कि यहां पर यहांब दोनों तरफ एक एक स्टिज घटाएंगे तो पहले हैं बना कि इस तरफ आजाती है तो ये देखी हम यहां पर आ गए और देखे जब हम इसको इस तरही किसे करेंगे सिके देखें ये वालस स्टिच ये हमारा फ्रेंट Earlier ये आधे आ उनको एक करेंगे जिए और यह वीच वाला इसको छोड़ देंगे और दूसरा फ्रेंट पोस्ट डबल प्रूशिया है उसको इस तरीके से दोनों को प्रिक करते हैं तो जिस तरीके से हमने यहां किया है ऐसा ही हमें यहां पर बीच-बीच 2 इस्टिच होंगे उनको कम खुम करना यह से जिसेमरंने यह किये अबर, जैंड़ और तो यहां पर चैन 2 ही बनाना है हमें चैन 3 नहीं बनाना है नहीं तो यह थोड़ा सा लंबा हो जाएगा तो यहां से दिखें आप यह फिर से यह 1 double stitch आगे की तरह बनाएंगे एक stitch पीछे की तरह बनाएंगे तो मैं यहां पे जहां पर हमें स्टेज काम किये थे यहां पर इरा आके। यहाँ पर आ जाती हुँ फिर मैं बताऊंगे आपको करिए रगषा पर हमने किस तरह के से बनाना है बस या रवादी रोल हमारी लास्ट हो की इस तो इस こ Wa destrid गट ए था तो था तो यह घयां फिर्चा हथ तो अब यह जो है इसको दिकिए से यह नंगों को एक साथ इस तरीके इस तरीके से बना लिए एक इस तरीके से बना लेना है और एक तरीके बन कर कैसा लग रहा है तो दिखे फ्रेंड्स यह सवेटर में पूरा बना दिया है तो दिखे बंकी कितना सुदर लग रहा है तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पिसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट है तो आपा